Buds 3 प्रोजेक्ट अंतरगत नेपाली पहिलो पठक आफ्न भू उपग्रह अंतरिक्षामा पठाउं देशा Buds प्रोजेक्ट आफ्ने देशको भू उपग्रह न भईका देशलाई स्पेस संग जोर्न UN को सहयोग मा थालियेको प्रोजेक्ट हो नेपाल ले अंतरिक्षियमा पठाउंने लागेको भू उपग्रह को नाम हो नेपाली सैत्वान स्रीलंका र जापान संगे नेपाल को भू उपग्रह अमेरिका को वर्शिन आबाठा प्रक्षेपण होने च придढ़ निपाल ले लंच करना लागेको पहिलो सैटलाइट की हो osब do जाने स्सक्राइट क्यों काB यह था में लेमने सयप दोवणे इनल वत दयान evacu ट죠 यह इनले एकी दिए तक तान में किने सेटलाइट काई वाचनी पटां में टोटलाइट काईओो को आपने स्सक्राइब है के साथ्तकितान वालाव मोppen इसले कसरी काम करचा में अरे टाइम लगाए लो काल्ता हो लोीगिशल्य केों साहें कोडिक हो इसले कोडे हो व paci-p maze i will be . और में काष्ग कोडिक कर САरस घरैन तरी ओ व गाएंने कोडी हो सा कर구나 शना सेल्च्राइक साहें भाएं निलमकास , निलमकास , यो असय हो शोचे तरी तरी तुलो शाटलाइट्य गौने काम नेपाली साट्वान ना री ततकालाई गर देना. तर यसले नेपाल्याए के ही फाइदा भने पक्क हुंचा. नेपाली SAT-1 International Space Station मा गोईर जंड़े एक महिना बसने सौ तेहां बाट 430 किलोमेटर को आसपास मा यसलाई प्रिथिवी बाट छोडींचा रा छोडी को केही समय पसे सैटलाइट मा भयको एंटेना डिपलोईड हुन्चा रा यसले आफनो काम गर्ना थाल्चा उताबाट पठाएकु देठा रिसेव गोईना नेपाल मा ग्रांड स्टेशन चाहींचा रा यो नेपाल को लाकी प्रमुक्छुनाउती हो नानो सैटलाइट बनना एतीने घर्चा लाक सबनेरा किटान गर्ना सकेने अवस्था बने छाईना नेपाल को प्रतिस्ठा संग जोडियेको नेपाली साथ वान ले अहीले सामान्य रिसेर्च को काम गर्षा बर्ज त्री प्रोजेक्ट का अनुसार अबको दस बर्षा मान नेपाली नानो बाता स्मॉल रा स्मॉल बाता मीडियम सैटलाइट बनाएर दिनसक्नी चमता राक्सा कैमरामा प्रदीप तामांका साथ स्रीजना कूर काथमांडो